अब देखो JEE ADVANCED SERIES में आज जो हम क्वेश्चन लेके आए हैं वो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे डिस्प्ले किया है। और इस क्वेश्चन की अगर बात करें तो बेसिकली यहाँ पे ROTATIONAL MOTION का कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्या होंगे, एप्लीकेबल होंगे। अब क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन में पहले क्वेश्चन को पढ़ लो। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में बोल रहा है a light ring of radius R, a light ring of radius R wearing two identical beads A and B, each of mass m, is hinged at its top point O in such a way that it can rotate in such a way that it can rotate freely in its plane about a horizontal axis through the hinge O, through the hinge O. The bead A is affixed on the ring and the bead B is held so that they occupy position of the ends of the horizontal diameter of the ring and the system stays motionless. The ring is well lubricated so that the bead can slide with the negligible friction on the ring. Determine the acceleration of the bead, bead immediately after the bead B is released and final angle of rotation of the ring when all motion ceases after a long time due to little viscous friction between the bead B and the ring. Acceleration due to gravity is G. तो बेसिकली क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में बोल रहा है कि हमारे पास यहां पे क्या है, एक रिंग है। तो सबसे पहले यहां पे एक रिंग ड्रॉ करो जरा। तो इस तरह से यहां पे एक रिंग है और जो भी रिंग है, जिस रिंग की हम बात कर रहे हैं, रिंग यहां पे इस पॉइंट के अबाउट हिंज्ड है। तो जो भी रिंग है, रिंग यहां पे इस पॉइंट के अबाउट हिंज्ड है। इसका मतलब है कि इस पॉइंट के अबाउट ये रिंग हमारी क्या कर सकती है, ऑसिलेट कर सकती है। अब रिंग में यहां पे दो बीड्स हैं, एक बीड यहां पे है, एक बीड यहां पे है और ये बीड इसके डायमेट्रिकली ऑपोजिट पॉइंट पे है। तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में बोल रहा है कि हमारे पास एक रिंग है, रिंग पे रिंग जो है वो इस पॉइंट के अबाउट हिंज्ड है, रिंग इस पॉइंट के अबाउट हिंज्ड है और यहां पे दो बीड्स हैं, दोनों बीड का मास सेम है, लेकिन ये वाली जो बीड है, ये बीड हमारी वहां पे क्या है, फिक्स्ड है।
इस बीड का मास m है, ये बीड हमारी रिंग के साथ क्या है, फिक्स्ड है। और अगर हम इस बीड की बात करें तो ये बीड वहां पे इस रिंग में क्या कर सकती है, स्लाइड कर सकती है। क्वेश्चन में ऐसा बोल रहा है कि फ्रिक्शन है, लेकिन ये फ्रिक्शन वहां पे कैसा है, बहुत ही नेग्लिजिबल है। तो जो भी बीड है, बीड वहां पे ये वाली जो बीड है, ये बीड इस रिंग में क्या कर सकती है, स्लाइड कर सकती है। और वहां पे उसने बोला है कि जो भी रिंग है वो वेल ल्यूब्रिकेटेड है। तो बेसिकली रिंग ल्यूब्रिकेटेड है, रिंग में क्या कर सकती है, बीड स्लाइड कर सकती है। ल्यूब्रिकेशन के कारण वहां पे फ्रिक्शन आता है, लेकिन ये फ्रिक्शन बहुत ही नेग्लिजिबल है। तो हम लोग जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हमें इस फ्रिक्शन को वहां पे क्या करना है, नेग्लेक्ट करना है। अब क्वेश्चन के दो पार्ट हैं। पहले पार्ट में क्या बोल रहा है, जिस टाइम पे हम रिंग को क्या कर रहे हैं, रिलीज कर रहे हैं, उस टाइम पे हमें कैलकुलेट करना है दोनों बीड का वहां पे एक्सेलरेशन। तो ध्यान रखना है ये रिंग और ये बीड, ये दोनों तो एक साथ क्या होगी, मूव करेगी। और जब हम बीड की बात करेंगे तो बीड वहां पे रिंग पे क्या करेगी, स्लाइड करेगी। अगर हम कोई ऑब्जर्वर की बात कर रहे हैं और ये ऑब्जर्वर कहां पे है, ग्राउंड पे है, तो ग्राउंड वाला ऑब्जर्वर अगर देखेगा तो उसको ये रिंग और ये बीड वहां पे क्या होगी, रोटेट करते हुए दिखाई देगी। लेकिन अगर ये दूसरी बीड को देखेगा तो दूसरी बीड का मोशन बहुत ही वहां पे क्या होगा, कॉम्प्लेक्स होगा, क्योंकि किसी टाइम पे रिंग आगे जा रही होगी तो ग्राउंड फ्रेम में बीड आगे भी जा रही होगी, साथ में बीड वहां पे क्या होगी, उस रिंग में क्या कर रही होगी, स्लाइड भी कर रही होगी। तो यहां पे हम क्या करेंगे, इस रिंग और इस बीड को हम एक सिंगल बॉडी या सिंगल सिस्टम कंसिडर करेंगे और इस बीड को हम एक अलग बॉडी और एक अलग सिस्टम कंसिडर करेंगे। तो बेसिकली यहां पे हम दो सिस्टम की बात करने जा रहे हैं। एक सिस्टम ये रिंग प्लस बीड है, दूसरी यहां पे केवल ये हमारी बीड है। अच्छा, अब सबसे पहले हम क्या इमेजिन करते हैं, सबसे पहले हम इमेजिन करते हैं कि जैसे ही हम इसको छोड़ेंगे, जैसे ही हम इसको छोड़ेंगे तो बताओ ये भी रेस्ट में है, ये भी रेस्ट में है, रिंग भी वहां पे रेस्ट में है, तो एंगुलर वेलोसिटी वहां पे जीरो है कि नहीं है? कि क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन में एक्सेलरेशन कब कैलकुलेट करना है, एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है जिस टाइम पे हमने रिलीज किया। तो जिस टाइम पे हम रिलीज कर रहे हैं इसकी एंगुलर वेलोसिटी जीरो, इसकी एंगुलर वेलोसिटी जीरो और रिंग की भी एंगुलर वेलोसिटी क्या है, जीरो है। लेकिन बताओ उस टाइम पे Torque होगा या नहीं होगा? उस टाइम पे अगर हम बात करें तो उस टाइम पे इस एक्सिस के अबाउट वहां पे क्या बन रहा होगा, Torque बन रहा होगा। और Torque अगर बन रहा है तो Torque के कारण वहां पे क्या होगा, अल्फा आ रहा होगा। अब ध्यान रखना, जैसे ही हम रिलीज करेंगे ये तो फिक्स्ड है, ये वाली बीट फिक्स्ड है और ये बीट वहां पे क्या करेगी, स्लाइड करेगी। तो उसके कारण होगा क्या, इस एक्सिस के अबाउट इसका Torque बनेगा, इसका भी Torque बनेगा, लेकिन इसकी टेंडेंसी स्लाइड करने की है और ये तुम्हारा यहां पे क्या है, फिक्स्ड है। तो उसके कारण जो Torque रहेगा वो Torque इस रिंग को क्या करेगा, एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कराने की कोशिश करेगा। तो मान लो जिस टाइम पे हमने छोड़ा उस टाइम पे ओमेगा तो है नहीं, लेकिन बताओ उस टाइम पे इस एक्सिस के अबाउट वहां पे अल्फा होगा कि नहीं होगा वहां पे। अब बताओ इसका एंगुलर एक्सेलरेशन अगर अल्फा है तो चेक करो ये डिस्टेंस कितना आ रहा है यहां से लेके यहां तक का, ये डिस्टेंस are है, बताओ ये डिस्टेंस are, ये डिस्टेंस are, तो ये जो डिस्टेंस रहेगा वो आर रूट टू होगा कि नहीं होगा। अब मैंने क्या बोला है, मैंने बोला है कि जैसे ही हम छोड़ेंगे तो ये जो रिंग रहेगी, रिंग पे Torque बनेगा, जिस Torque के कारण ये रिंग क्या होगी, कहां जा रही होगी, मान लो एंटी क्लॉकवाइज जा रही होगी। और मैंने बोला है इस इस बीड और इस रिंग को हमने सिस्टम कंसिडर किया है और इस बीड की हम स्टडी अलग से करेंगे। तो अब बताओ जैसे हमने रिलीज किया, मान लो इस टाइम पे एंगुलर एक्सेलरेशन कितना है, उस टाइम पे एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा है। अच्छा, एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा है, इस एक्सिस के अबाउट ये पार्टिकल उस टाइम पे केवल क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, और रोटेट कर रहा है तो वहां पे सेंट्रीपिटल तो होगा नहीं, ये ध्यान ना, ये तुम्हारी एक्सिस है, तो इस एक्सिस के अबाउट जब ये रोटेट करेगा तो ओमेगा तो है नहीं, तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन तो कुछ होगा नहीं, जो भी एक्सेलरेशन होगा वो टेंजेंशियल होगा और वो इस डायरेक्शन में होगा कि नहीं होगा, एटी। और जो भी एटी रहेगा, एटी की वैल्यू क्या होगी, एटी की वैल्यू हो जाएगी R root two into alpha. देखो है कि नहीं है वहां पे। और ये एंगल वहां पे कितना दिया हुआ है, ये एंगल वहां पे आ जाएगा 45 डिग्री। देखो है कि नहीं वहां पे। अच्छा, इस पार्टिकल की अगर हम बात कर रहे हैं तो इस पार्टिकल का जो भी एक्सेलरेशन रहेगा वो टेंजेंशियल रहेगा, उसको हमने लिख दिया r by root two into क्या हो गया, अल्फा। अच्छा, अब अगले स्टेप में क्या करो, अगले स्टेप में हम केवल किसकी स्टडी करेंगे, हम केवल स्टडी करेंगे वहां पे किसकी, बीड की। अच्छा, अब मान लो तुम इमेजिन करो जरा, देखो ना मैं इसका डायग्राम अलग से ड्रॉ कर रहा हूं। ये तुम्हारी वहां पे रिंग है, ये रिंग का वहां पे क्या था, सेंटर ऑफ मास था, और यहां पे बताओ हमारी एक और बीड है कि नहीं है, लेकिन ये बीड वहां पे क्या कर सकती है, स्लाइड कर सकती है। अच्छा, ये बीड अगर स्लाइड कर सकती है तो ग्राउंड फ्रेम में अगर जाके देखोगे, अगर ग्राउंड फ्रेम में जाके देखोगे तो इस बीड पे, अगर ग्राउंड फ्रेम में जाके देखोगे तो इस बीड पे बताओ इस डायरेक्शन में कांटेक्ट फोर्स आएगा कि नहीं आएगा वहां पे? मैंने क्या बोला है, मैंने बोला है यहां पे कि अगर ग्राउंड फ्रेम पे जाके देखोगे तो इस ये जो बीड है ये बीड रिंग के कांटेक्ट में, तो रिंग उसके ऊपर क्या कर रही होगी, नॉर्मल अप्लाई कर रही होगी। दूसरा सरफेस फ्रिक्शनलेस है तो साथ में यहां पे mg force भी होगा कि नहीं होगा। तो ग्राउंड फ्रेम में अगर देखोगे तो इस बीड पे यहां पे एक तो N लग रहा होगा, दूसरा वहां पे mg force लग रहा होगा, इसके अलावा कोई फोर्स नहीं है। अब मुझे अगर n की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो n की वैल्यू कैलकुलेट करने का तरीका क्या है, तो सबसे पहले एक ऑब्जर्वर को इमेजिन करो, और ये ऑब्जर्वर कहां बैठ गया, ये ऑब्जर्वर बैठ गया सेंटर ऑफ मास पे। अच्छा, ये ऑब्जर्वर अगर सेंटर ऑफ मास पे बैठ गया तो इसका एक्सेलरेशन क्या होगा, ये डिस्टेंस r है तो सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन बताओ r alpha होगा कि नहीं होगा। अब बताओ यहां पे हम कौन से फ्रेम पे बैठे हैं, यहां पे हम बैठे हैं नॉन इनर्शियल फ्रेम पे। बताओ इस फ्रेम पे बैठ के अगर तुम इस बीड को देखोगे तो बीड का पाथ वहां पे सर्कुलर होगा कि नहीं होगा। तो अगर हम सेंटर ऑफ मास के फ्रेम पे बैठ के देख रहे हैं तो इसका पाथ वहां पे क्या होगा, सर्कुलर होगा। अच्छा, अब ये ऑब्जर्वर जब इसकी स्टडी करेगा तो एक तो इसने इस डायरेक्शन में अप्लाई किया एन, दूसरा यहां पे अप्लाई कर दिया उसने यहां पे सीडो फोर्स, तीसरा वहां पे क्या हो गया एम इंटू जी। देखो यही फ्री बॉडी डायग्राम होगा कि नहीं होगा। अगर हम सेंटर ऑफ मास के फ्रेम पे बैठ के देख रहे हैं तो हमने सीडो फोर्स अप्लाई कर दिया एम ए, एन बाहर की ओर, एम जी नीचे। अब इस ऑब्जर्वर के लिए बताओ ये बीड स्लाइड करना स्टार्ट करेगी, इनिशियली एंगुलर वेलोसिटी क्या है, जीरो है। किसकी एंगुलर वेलोसिटी जीरो है, रिंग की एंगुलर वेलोसिटी भी जीरो होगी, और बीड को हम छोड़ रहे हैं, बीड तो रिलीज हुई है, तो बीड की एंगुलर वेलोसिटी भी वहां पे क्या होगी, इसके लिए जीरो होगी। तो हम इक्वेशन क्या लिख सकते हैं, हम इक्वेशन लिख सकते हैं एम ए माइनस एन, देखो है कि नहीं है, एम ए माइनस एन या फिर N minus M A equals to क्या होता है, एम आर ओमेगा स्क्वायर, और ये टर्म वहां पे जीरो है तो चेक करो एन की वैल्यू एम, ए का मतलब वहां पे आर अल्फा, तो ये इक्वेशन टू है कि नहीं है वहां पे। देखो ये चीज सही लिखी नहीं लिखी वहां पे। तो एक तो हमने क्या मान लिया, एक तो हमने मान लिया बीड प्लस इस रिंग को सिस्टम, दूसरा हमने केवल उस बीड की अलग से स्टडी करी है। ग्राउंड फ्रेम में केवल एन और एम जी होगा। अगर हम सेंटर ऑफ मास के फ्रेम पे बैठ के देख रहे हैं तो वहां पे हमने सीडो फोर्स लगा दिया, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन उस टाइम पे जीरो है तो हम इक्वेशन लिख देंगे M A minus N equals to क्या हो गया, जीरो। तो यहां से आ गया एन की वैल्यू कितनी, एम आर अल्फा। बताओ यहां तक सबको, यहां तक तुम्हें क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ?
अब अगले स्टेप में हमें क्या करना है, अगले स्टेप में हमें अल्फा की वैल्यू क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है। तो फिर से देखो वहां पे ये तुम्हारी रिंग है कि नहीं है। अब रिंग जो भी है वो इस पॉइंट के अबाउट हिंज्ड है। बताओ Torque किसका बन रहा है। यहां पे अगर तुम देखोगे तो एक तो Torque बन रहा होगा इस बीड का mg, ये डिस्टेंस वहां पे r, साथ में यहां पे इस डायरेक्शन में नॉर्मल रहेगा कि नहीं रहेगा यहां पे। अब इस एक्सिस के अबाउट अगर देखेंगे तो इस डायरेक्शन में अल्फा है, इसका मतलब है mg का Torque ज्यादा होगा, mg यहां पे एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कराएगा, n clockwise rotate कराएगा, तो नेट Torque की इक्वेशन क्या लिखोगे, नेट Torque की इक्वेशन लिखोगे mg into r, mg into r minus n into r equals to क्या हो गया, I alpha. अब ध्यान रखना है यहां पे हम जब इक्वेशन लिखने जा रहे हैं तो यहां पे हम रिंग प्लस बीड को क्या पकड़ रहे हैं, रिंग प्लस बीड को वहां पे हम सिस्टम पकड़ रहे हैं। ये बीड तो हमारी क्या है, अलग से है वहां पे। तो अब इक्वेशन तुम्हारी क्या निकल के आ गई, अब इक्वेशन निकल के आ गई M G R minus N, N की वैल्यू पुट करोगे तो एम आर स्क्वायर अल्फा। अब आई की अगर बात करें तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के अबाउट केवल इस बीड का होगा और वो हो जाएगा M R square into alpha. जो भी नेट Torque रहेगा उसको हम आई इंटू अल्फा लिखेंगे वहां पे। तो अब इक्वेशन क्या निकल के आ रही है, अब इक्वेशन निकल के आ रही है एम जी आर, ये हो जाएगा two M R square alpha, तो ये हो जाएगा three M R square alpha. यहां से एम एम कैंसिल आउट होगा और अल्फा की वैल्यू आ रही होगी जी बाय थ्री आर. देखो है कि नहीं है? तो जो भी अल्फा एंगुलर एक्सेलरेशन रहेगा उसकी वैल्यू आ जाएगी वहां पे कितनी, जी बाय थ्री आर. अच्छा, अब अल्फा की वैल्यू मिल गई तो हमें कैलकुलेट क्या करना है, ये अगर बीड ए है, ये हमारी बीड बी है, तो हमें ए और बी बीड का एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है। तो जो ए बीड रहेगी उसका एक्सेलरेशन तो क्या है, टेंजेंशियल है, और वो वहां पे था R by root two into alpha. अब इसको सॉल्व करोगे तो रिजल्ट आ जाएगा root two G by three. यही हमारा वहां पे क्या होगा, ए बीड का एक्सेलरेशन है, तो ए बीड का एक्सेलरेशन हो गया root two G by three. Similarly अब बताओ बी के अगर हम एक्सेलरेशन की बात करें, अगर हम बी के एक्सेलरेशन की बात करें ग्राउंड फ्रेम में, तो बताओ ग्राउंड फ्रेम में अगर देखोगे तो यहां पे फोर्स लग रहा है एन, इस डायरेक्शन में एम जी, और एन किसके बराबर था, एम वहां, एन वहां पे एम इंटू आर अल्फा के बराबर था कि नहीं था वहां पे।
तो एक्सेलरेशन अगर देखोगे किसका, एक्सेलरेशन अगर तुम देख रहे हो बी बीड का, तो मास हटा दो तो इस डायरेक्शन में जी होगा और इस डायरेक्शन में acceleration R into alpha, alpha की वैल्यू आ गई G by three R, R R cancel out होगा, तो चेक करो जी बाय थ्री आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो जी नीचे की ओर है, जी बाय थ्री आगे की ओर है, तो ग्राउंड फ्रेम में अब जाकर अगर देखोगे तो दोनों एक्सेलरेशन 90 डिग्री पे हैं, तो बी का जो एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा under root of G square plus G square by nine. तो बी जो रहेगा, बी का एक्सेलरेशन हो जाएगा G root ten by three. Check करो यही हमारा वहां पे ए और बी का एक्सेलरेशन है कि नहीं है। तो जो बी रहता है, बी का एक्सेलरेशन निकल के आता है G root ten by three. अब ध्यान ना, क्वेश्चन अभी खत्म नहीं हुआ है। क्वेश्चन का जो पार्ट था, फर्स्ट पार्ट यही था कि जिस टाइम पे हमने रिलीज किया है उस टाइम पे ए और बी का एक्सेलरेशन क्या था वहां पे, है कि नहीं। अच्छा, अब दूसरा हमें क्या कैलकुलेट करना है, दूसरा हमें कैलकुलेट करना है कि फाइनली बी वहां पे नीचे आएगा, ऑयल के कारण उसको वहां पे फ्रिक्शन मिलता है और फाइनली कहीं जाके बी क्या होता है, रुकता है। तो बताना है कि जब बी रुकेगा और पूरा सिस्टम एक तरह से क्या हो गया है, इक्विलिब्रियम में आ चुका है, तो बताना है उस टाइम पे एंगल कितना फॉर्म हुआ। देखो है कि नहीं है, find the angle of rotation of the ring when all the motion ceases after a long time. अब देखो सॉल्व करना है तो अगले स्टेप में फिर से डायग्राम देखो जरा। अब देखो, अब तुम यहां पे अगर देखोगे सेकेंड पार्ट की अगर बात करें तो वहां पे क्या होगा, जैसे ही हम छोड़ेंगे ये बीड जो है, ये बीड तो रिंग के ऊपर कैसी है, फिक्स्ड है। ये जो बीड है, ये बीड तो रिंग पे क्या है, फिक्स्ड है, और ये बीड वहां पे क्या कर रही है, स्लाइड कर रही है। अब ये बताओ किसी टाइम पे डायग्राम चेक करो जरा, इनिशियली डायग्राम ये था और ये तुम्हारी पोजीशन थी जिसके अबाउट ये रिंग क्या कर रही है, ऑसिलेट कर रही है, और ये तुम्हारी वहां पे इनिशियली पोजीशन थी, यानी जो बीड ए है वो इस पोजीशन पे है कि नहीं है वहां पे, और जो बीड बी रहेगी वो तुम्हारी वहां पे स्लाइड कर रही होगी। और बताओ कुछ टाइम बाद, अगर कुछ टाइम बाद अगर तुम देखोगे तो डायग्राम कुछ इस पोजीशन पे आएगा या नहीं आएगा। तो कुछ टाइम बाद अगर तुम डायग्राम देखोगे तो डायग्राम जो रहेगा वो तुम्हारा इस पोजीशन पे आ रहा होगा वहां पे। तो इस पोजीशन पे अगर डायग्राम आएगा तो इसको हम कुछ ऐसा शो कर दे कि नहीं शो कर दे वहां पे, देखो है कि नहीं, कुछ टाइम बाद हम डायग्राम ऐसा शो कर दें, देखो इस तरह से जा रहा है कि नहीं जा रहा है वहां पे। या फिर एक काम करो वहां पे, ये जो भी रिंग है ये रिंग तो उसी पोजीशन के अबाउट क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। तो ऐसा करते हैं वहां पे किसी टाइम पे ये पोजीशन इस तरह से आ गई और ये कितना एंगल टर्न कर गया, ये एंगल टर्न कर गया थीटा। देखो जरा चेक करो, ये तुम्हारा हिंज पॉइंट है कि नहीं है। इनिशियली ये ऐसा था और ये दूसरा पॉइंट था, यहां पे हमारी एक बीड थी, दूसरी बीड यहां पे थी, ये ए थी, ये बी थी। अब कुछ टाइम बाद इसका डायग्राम ड्रॉ करना है, तो मान लो ये कितना एंगल टर्न कर गया थीटा। अब इसको यहां पे ड्रॉ करते जरा डायग्राम को अलग से। तो ये जो एक्सिस रहेगी कुछ टाइम बाद कितना एंगल फॉर्म कर रही है थीटा। तो इस पॉइंट को बोल दो P, इस पॉइंट को बोल दो Q। तो ये हो जाएगा P, ये हो जाएगा Q, और PQ के परपेंडिकुलर वहां पे आ जाएगा AB। तो ये वाली जो बीड रहेगी वो तो इसी पोजीशन पे रहेगी, देखो है कि नहीं वहां पे। और इसको हम ज्वाइन करते हुए देखो चेक करो ऐसा है कि नहीं है वहां पे। यानी कुछ टाइम बाद डायग्राम ऐसा होगा, ये ये जो बीड रहेगी ये बीड तो यहीं पे रहेगी, लेकिन ये जो दूसरी बीड रहेगी ये बीड वहां पे स्लाइड करेगी। अब बताओ कभी भी ये बीड अगर रुकेगी तो उस टाइम पे टेंजेंट के अलोंग कोई फोर्स नहीं होना चाहिए। तो बताओ कभी भी ये बीड यहां पे रुक पाएगी क्या इस पोजीशन पे जाके? भाई ए जो बीड रहेगी, ए बीड तो वहीं पे रहेगी, लेकिन जो दूसरी बीड रहेगी बी तो वहां पे क्या कर रही है, स्लाइड कर रही है। किसी टाइम पे यहां रुक पाएगी क्या? नहीं, क्योंकि ये यहां पे अगर रुकेगी तो एमजी का टेंजेंट के अलोंग क्या बन जाएगा, फोर्स बन जाएगा। तो किसी टाइम पे अगर तुम देखोगे तो डायग्राम कुछ ऐसा आएगा कि नहीं आएगा वहां पे बीड का। ये हो गया तुम्हारा ए, और किसी भी टाइम पे जब बीड बी रुकेगी तो चेक करो उसका लिए डायग्राम कुछ ऐसा बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए वहां पे। ये जब भी रुकेगी तो ये रुकेगी हमेशा लोअर मोस्ट पॉइंट पे, देखो है कि नहीं वहां पे। तो ये जो एंगल है, ये एंगल बेसिकली ये डायग्राम यहीं पे ड्रॉ कर रहा हूं, तो ये एंगल वहां पे थीटा है कि नहीं है वहां पे, ये एंगल थीटा है। और जब भी बीड रुकेगी तो बीड हमेशा लोअर मोस्ट पॉइंट पे रुकेगी, उस पॉइंट पे रुकेगी जहां पे टेंजेंट के अलोंग कोई फोर्स नहीं बन रहा होगा। देखो है कि नहीं है वहां पे। तो जब ये रुकेगी तो ये रुकेगी हमेशा लोअर मोस्ट पॉइंट पे, जब ये लोअर मोस्ट पॉइंट पे रुकेगी तो टेंजेंट के अलोंग कोई फोर्स नहीं है। अब इस पॉइंट पे अगर तुम फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करोगे तो एक तो mg यहां पे होगा, दूसरा mg यहां पे होगा। देखो है कि नहीं वहां पे। ये डिस्टेंस तुम्हारा वहां पे रेडियस r है, तो ये डिस्टेंस अगर देखने जाओगे तो चेक करो ये जो डिस्टेंस रहेगा, ये डिस्टेंस वहां पे r sine theta होगा कि नहीं होगा। अब हमें मालूम है कि जिस टाइम पे ये पूरा सिस्टम रुकेगा तो उस टाइम पे नेट Torque जीरो होना चाहिए। तो इस एक्सिस के अबाउट अगर देखोगे तो mg rotate करा रहा है एंटी क्लॉकवाइज और ये mg वहां पे रोटेट करा रहा है क्लॉकवाइज।
बस मैंने क्या किया है, ये जो लाइन रहेगी ये लाइन किसी टाइम पे थीटा एंगल फॉर्म कर चुकी है और इस तरह से वहां पे रिंग पोजीशन पे आ जाएगी। इस तरह से जब ये रिंग पोजीशन पे आएगी तो जब भी ये बीड रुकेगी तो बीड रुकेगी लोअर मोस्ट पॉइंट पे, क्योंकि लोअर मोस्ट पॉइंट पे ही जाके टेंजेंट के अलोंग कोई फोर्स नहीं बनेगा। अच्छा, अब अगर हम Torque को लिखना चाहें तो हम इक्वेशन क्या लिखेंगे, mg के लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस, बताओ परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहां पे क्या हो गया, तो यहां पे डिस्टेंस हो जाएगा mg और ये डिस्टेंस हो जाएगा वहां पे r sin theta. देखो है कि नहीं वहां पे। अच्छा, अब ये चीज बताओ, ये थीटा, ये 90, ये 90 माइनस थीटा, तो चेक करो ये डिस्टेंस वहां पे थीटा होगा कि नहीं होगा, और ये डिस्टेंस अगर थीटा है तो यहां से इसको ज्वाइन करो जरा, बताओ ये जो पूरा डिस्टेंस आएगा, ये डिस्टेंस r है, ये एंगल थीटा है, तो चेक करो यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टेंस रहेगा वो r cos theta होगा कि नहीं होगा, और ये डिस्टेंस r cos theta है, ये डिस्टेंस r sin theta है, तो ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस रहेगा वो हो जाएगा Torque के लिए mg into r cos theta minus हो जाएगा वहां पे r sin theta. अब अगले स्टेप में M G R, M G R cancel out होगा, इक्वेशन हो जाएगी two sine theta equals to cos theta. तो जो भी टेन थीटा है, टेन थीटा की वैल्यू वहां पे निकल के आएगी वन बाय टू। ये चीज ध्यान रखना है, ये डायग्राम मैंने इसी पोजीशन पे क्या किया है, ड्रॉ ना करके उसको अलग से ड्रॉ किया है। जब ये रोटेट करेगी तो ये जो बीड रहेगी, ये बीड तो इस रिंग के साथ ही रोटेट करेगी, और ये वाली जो बीड है ये स्लाइड करके आ रही है, और किसी भी पोजीशन पे, किसी पोजीशन पे बीड जब रुकेगी फाइनली तो उस पे टेंजेंट के अलोंग कोई फोर्स नहीं होना चाहिए। तो ये जो लोअर मोस्ट पॉइंट रहेगा इसी पॉइंट पे बीड जाके क्या होगी, रुकेगी, क्योंकि इस पोजीशन पे अगर देखोगे तो टेंजेंट के अलोंग कोई फोर्स नहीं है। अगर यहां पे देखोगे तो mg का कंपोनेंट बनेगा, यहां देखोगे तो mg component बनेगा। तो जब भी ये बीड रुकेगी तो ये लोअर मोस्ट पॉइंट पे ही जाके क्या करेगी, रुकेगी। फाइनली ये सिस्टम रेस्ट में आ गया है, तो यहां पे हमने इक्विलिब्रियम की प्रॉपर्टी क्या कर ली है, यूज कर ली है। तो जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट अच्छा है, इस क्वेश्चन को एक बार समझो और फिर से तुम अपनी तरफ से सॉल्व करके देखो, और देखो ये आंसर तुम्हारा मैच कर रहा है या नहीं मैच कर रहा है। ठीक है, तो नोट डाउन कर लो इतना तुम लोग।